हर हर महादेव मित्रों इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अंग्रेजी अलफाबिट के जो वाई नाम बाले जातक होते हैं इनका आने वाला वर्स यनि की 2023 कैसा रहेगा 2023 में वाई नाम बालों के जीवन में क्या सकारात्मक और क्या नकारात्मक बदलाब होगा इनको क्या फाइदा होगा क्या नुकसान होगा या इनके जीवन में क्या क्या होने वाला है सवाल बहुत ज्यादा महतुपुर्ण है तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले वर्स का एक टोटका है तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है आपका आने वाला वर्स बेहतर हो जाएगा और कहीं कोई पढ़ेशाने बिल्कुल भी नहीं होगी तो आईए अब हम वीडियो के सुरुवात करते हैं और जानते हैं आपके आने वाले वर्स के बारे में और शब से पहले जानते हैं आपके पाडिवारिक जीवन के बारे में मित्रों पाडिवारिक जीबन के द्रिष्टिकों से आपका जो आने वाला वर्स है वो आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा आने वाले वर्स में पाडिवारिक जीबन के मामलों में आपको पड़ेशानी का सामना बहुत ज्यादा करना होगा क्योंकि वर्स की सुरुवात में भगबान सनी आपके कुंडली के तीसरे घर में रहने वाले हैं और इस कारण से आपके माता-पिता का श्वास्त बहुत ज्यादा खराब होगा और माता-पिता के शाथ में आपका संबंद भी ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा मित्रों आने वाले वर्स में अगर आपके घर पडिवार के लोग आपसे कुछ उम्मीद करें तो पडिवार बालों के उम्मीद पर आपको खराव तरना होगा क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं पडिवार बालों की आविश्चिक्ताओं को अगर आप पूरा नहीं क इसके बाद है शंतान पक्ष, संतान के दृष्टिकों से आपका आने वाला वर्स बेहतर रहेगा, शाल के शुरुवाती चार महिनों के दौरान संतान के मामलों में कोई खुसखबरी आपको सुनने को मिल सकती है, अगर आपकी संतान विवाह के योग्य है तो आने वाले वर् वेपार करते हैं, तो वेपार के छितर में भी उन्नती की संभावना बहुत ज्यादा है, लेकिन साल के मध में उनको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि अप्रेल के महिने से लेकर अगस्त के महिने के बीच में उनका शमय उनका साथ नहीं देगा, और इस जीवन साथी का शपोट उनका सहयोग आपको अवश्य मिलेगा अगर आपके दामपत्य जीवन में कोई तनाओ था कोई मन मुटाओ था तो आप चिंता बिलकुल भी ना करें बस जीवन साथी का शपोट उनका सहयोग आपको करना है और जीवन साथी के शाथ में आपको छल पट नहीं करना है जूट नहीं बोलना है अगर इन बातों पर आप ध्यान देते हैं तो आपका दांपत्य जीवन बहुत जयादा मधुर और रोमांचक होगा मित्रों आने वाले वर्स में जीवन साथी के शाथ में कहीं घुमने का मौका भी आपको अबश्य मिलेगा और वर् उतार चढ़ाब से भरा हुआ रहने वाला है आने वाले वर्स में अगर अपने कामकाज के परती आपको इलापरवाही करते हैं या जल्द बाजी करते हैं तो कामकाज के छित्र में नुकसान का सामना आपको करना पड़ेगा लेकिन अगर सही तरीके से आप काम करते हैं तो आपको प्रतेक दिन सुर्य उद्य के समय भगबान सुर्य को अर्ग देना है अगर आप ऐसा प्रतेक दिन करते हैं तो आपका जुआने वाला वर्स है वो बहुत ज्यादा बेहतर और शांदार होगा और कहीं कोई पड़ेशाने बिलकुल भी नहीं होगी मित्रों अगर आपके मन में कोई शवाल हो कोई प्रशन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट किजिएगा आपकी शहायता अवश्य की जाएगी वैसे मैं उमीद करता हूँ साड़ी बातें किलियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा साथ में चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जै सुर्य देवता आप कमेंट कर दें तो हमारी आपके मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद जै विहार जै मिथिला